तो गाइस नया मोड आ चुका है BGMI में 2.8 के अपडेट के साथ में। अगर तुमने ये मोड अभी तक खेला होगा ना तो तुम्हें पता चल गया होगा कि काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें तीन तीन चीज़ें हमें दी हुई है जिनको हम यूज़ करके थोड़ी सी जो पावर्स है ना उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, सारी चीज़ें तुम्हें क्लियर कर दूंगा। एंड जब भी तुम नेक्स्ट टाइम इस मोड को खेलोगे ना सारी चीज़ें तुम्हें पता रहेंगी, तुम्हें पता रहेगा कि कहाँ पे उतरना है, कैसे चिकन डिनर लेना है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को without wasting any more time, let's get started. तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि जंप हमें किस जगह पे करना है। तो गाइस जैसा कि पिछले मोड में दो जगह पूरे मैप में होती थी ना हॉट ड्रॉप वाली, वैसे इस मोड में भी है ना दो जगह मिलेगी जहां पे हम उतर सकते हैं, जहां पे ऑटोमेटिक रिकॉल कार्ड हमें मिलेगा। तो अगर तुम मर जाते हो यहाँ पे उतर के तो तुम ऑटोमेटिकली रिकॉल भी हो जाओगे। तो ये जो जगह है ना गाइस काफ़ी ज़्यादा तगड़ी रहने वाली है और यहाँ पे हॉट ड्रॉप एकदम बेस्ट होने वाला है। अब गाइस देखो इतनी ज़्यादा बड़ी जगह है और यहाँ पे कैंपिंग की जो जगह है ना बहुत सारी है। तो अगर तुम यहाँ पे कभी अकेले बच जाते हो एंड तुम्हें थोड़ा सा डर लगता है कि यार एक आध बंदा कैंप करके ना बैठा हो या फिर तुम्हें डाउट होता है, तो यहाँ पे जो मैप है ना उसके ऊपर अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे जो अलाइव काउंट है ना वो तुम्हें दिखा देगा। तो उस एरिया में जितने भी बंदे रहेंगे ना तुम्हारे अलावा वो सबका काउंट दिखाएगा, तो तुम्हें पता रहेगा कि कितने बंदे यहाँ पे। तो ये हो जाते हैं हमारे दो मेन हॉट ड्रॉप्स जहाँ पे तुम उतर के रिकॉल कार्ड वगैरह ले सकते हो। बाकी अभी छोटे हॉट ड्रॉप्स की बात करते हैं, वो भी इस मैप में तुम्हें देखने के लिए मिलेंगे। ये जो येलो सर्कल्स है ना ये हो जाते हैं हमारे छोटे वाले हॉट ड्रॉप्स और ये तीन अभी दिख रहे हैं मुझे, तो मोस्ट प्रॉबेबली इतने ही होते होंगे हर मैच में। तो यहाँ पे भी तुम उतर सकते हो और यहाँ पे भी गाइज लूट वगैरह है ना काफी ज्यादा डिसेंट मिल जाती है। बट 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 गाइज यहाँ पे रिकॉल तुम्हें नहीं मिलेगा, तो अगर रिकॉल चाहिए तो वो बड़े वाले हॉट ड्रॉप पे जाओ, लेकिन अगर रिकॉल के बिना काम चला लोगे, सिर्फ लूट चाहिए तो यहाँ पे तुम आ सकते हो। डिसेंट लूट मिलती है एकदम मस्त, चार बंदों की लूट है ना तुम इजीली कर लोगे। एंड यहाँ पे बंदे भी कम आते हैं तो सर्वाइव करने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। और यहाँ पे वो जो अरीना काउंट होता है ना, बंदे कितने होते हैं वो सैडली नहीं बताता है, तो यहाँ पे कोई कैंप करके बैठा होगा ना तो उसके लिए तैयार रहना थोड़ा सा। तो ये हो जाती है हमारी उतरने वाली जगह जहाँ पे तुम लूट रिकॉल वगैरह कर सकते हो। तो गाइस अभी पावर्स वगैरह की बात कर लेते हैं क्योंकि उनकी आदत तो हमें अभी डल चुकी है, तो हर मोड में हमें अब पावर्स चाहिए। तो यहाँ पे है ना मुझे इतना ज़्यादा कुछ पसंद आया नहीं है, बट हाँ ये वाली जो पावर है ना वो काम की है, थोड़ी सी काम आ जाएगी। तो इससे क्या होता है ना कि तुम कहीं पर भी जो बिल्डिंग्स वगैरह होती है ना उनके ऊपर जो उड़ के या फिर थोड़ा सा ये फेंकता है, एकदम से जंप लेता है, तो उसकी मदद से तुम किसी भी बिल्डिंग के ऊपर जा सकते हो। अब ये जो स्कूल वाली बिल्डिंग है ना यहाँ पे तो ये इजीली चढ़ जाता है। अभी मेरा फर्स्ट मैच था तो मुझे इतना अच्छे से यूज़ करना आ नहीं रहा था, बट एनीवेज इसको तुम दो बार यूज़ कर सकते हो। तो एक बार मैंने यूज़ कर लिया, अभी वापस यूज़ कर लेता हूँ, फिर थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा एंड then ऐसे तुम उसे यूज़ कर सकते हो। अब गाइस हम ओपन में तो बहुत बार फंस जाते हो और कोई कवर भी नहीं होता है, तो ऐसे में ये पावर हमारे काम आने वाली है। तो इसको यूज़ करना है तुम्हें वो बटन दबाना नीचे वाला, एंड देखो फिर यहाँ पे क्या होता है। तुम्हें थोड़ा सा टाइम मिलता है कि कहाँ पे कवर बनाना है एंड that's it. जैसे तुम नीचे जाते हो पंच मारता है ये बंदा एंड तुम्हारे लिए थोड़ा सा जो कवर है ना वो कुछ देर के लिए यहाँ पे बन जाता है। अब ये परमानेंट रहता है या फिर नहीं, वो मैंने ट्राई करने के लिए ना इस पर थोड़ी सी बुलेट्स मारी यहाँ पे, और तुम देखो फिर क्या होता है। तो मुझे नहीं पता ये टाइम की वजह से अंदर गया या फिर मैंने इसके ऊपर बुलेट्स चलाई उसकी वजह से अंदर गया, बट हाँ ये है ना परमानेंट तो नहीं है, अगर गोलियां वगैरह चलाओगे तो ये टूट भी जाता है।
तो ज़्यादा देर इस पर विश्वास नहीं कर सकते, बट हाँ थोड़ा सा ये तुम्हें बचा लेगा ओपन में। और जैसा कि तुमने देखा इससे तुम पंचेस वगैरह भी मार सकते हो, तो अगर बंदा सामने होता है तो थोड़ा सा उसे तुम मार के जो है डरा वरा सकते हो या फिर नॉक भी कर सकते हो भाई। अब गाइस नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो यहाँ पे जो होवर बोर्ड है या फिर स्केट बोर्ड तुम बोल सकते हो वो हमें मिल जाता है। तो ये सारी जो चीज़ें तुम्हें बताई ना मैंने अभी तक तीन चीज़ें बता दी है। सबसे पहले वो जो उंगली जैसा था सुकूना की जो फिंगर्स उसके जैसा दिखता है वो, एंड जो सेकंड चीज़ थी हमारी जो पंचेस मारने के लिए होता है गंटलेट्स कुछ बोलते हैं उसको, एंड ये जो थर्ड चीज़ है ये जो स्केट बोर्ड है, ये सारी जो तीनों चीज़ें हैं ना वो तुम्हें अपने जो नेड वगैरह फेंकते हैं, स्मोक वगैरह फेंकते हैं ना, उस वाली ट्रेस एक्सेस होगा। और गाइस ये काफ़ी ज़्यादा जगह घेरता है, तो मेक श्योर तुम एमओ वगैरह ना थोड़ा सा कम उठाओ वरना ये चीज़ें उठा ही नहीं पाओगे तुम। तो ये तीनों चीज़ें मैंने तुम्हें बता दी जिनका यूज़ करके तुम अपने गेम प्ले को थोड़ा सा बढ़िया कर सकते हो एंड थोड़ा सा मजा है ना ज़्यादा ले सकते हो। तो गाइस अगर तुम इन छोटी मोटी जगहों पर जाते हो या फिर बड़े ड्रॉप पे भी जाते हो तो तुम्हें एक बड़ा सा मॉन्स्टर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो पहले इस बंदे को मैं मार देता हूँ और ये पावर का यूज़ करके तुम ऐसे भी उड़ के आ सकते हो बंदों को सरप्राइज करने के लिए। बट हाँ अगर तुम इन जगहों पे जाते हो ना तो ये बड़ा वाला जो मॉन्स्टर है ना ये तुम्हें मिलता है एंड इसको मारते ही तुम्हें बहुत बढ़िया लूट मिलने वाली है। एंड इसको मारना है ना थोड़ा सा मतलब मुश्किल तो नहीं है, बट एमो ज़्यादा वेस्ट करवा देता है ये। तो कवर में रहो, पहले इस घर के अंदर चले जाओ या फिर थोड़े से कवर में चले जाओ, वरना ये डैमेज है ना गाइस काफ़ी ज़्यादा दे देता है। तो बी केयरफुल, कवर में जाओ, इसको मार दो एंड लूट के मजे ले लो मस्त। एंड ये बड़े ज़ॉम्बी के अलावा छोटे जो ज़ॉम्बीज है ना वो भी तुम्हें आसपास ही देखने के लिए मिल जाएंगे और ये है ना काफ़ी जल्दी मर जाते हैं और इन पे भी थोड़ी मोड़ी जो लूट है ना वो होती है, लाइक एमो मिल जाएगा, कभी कभी हीलिंग्स मिल जाती है, तो ये थोड़ा सा ना लूट का काम करवा देते हैं। तो गाइस अभी छोटे मोटे नए चेंजेस के बारे में भी बता देता हूँ। तो विक्ट्री डांस अभी चेंज हो चुका है। अगर तुम चिकन लेते हो तो जो भी अपना एमवीपी होता है उससे बोलो कि फटाफट से ट्रॉफी लगाए एंड यहाँ पे तुम डांस देख ही सकते हो, एकदम डांडिया वाला फील आता है तो मस्त लगता है एकदम। तो ये अभी नया आ चुका है। तो गाइस अभी हम रैंडम्स को जो नीड वगैरह मार के ना उन्हें परेशान करते थे ना यार, वो सैडली हम अब नहीं कर पाएंगे। तो गाइस फ्रेंडली फायर जो है ना वो पूरी तरह से ऑफ होने वाला है। तो यहाँ पे मैं नेड करता हूँ एंड फटना हम दोनों को चाहिए था, लेकिन मैं ही फट जाता हूँ एंड उसे बिल्कुल भी डैमेज नहीं होता है। तो भाई फ्रेंडली फायर तुम अब नहीं कर सकते हो, रैंडम्स को ट्रोल करना या फिर जो भी तुम करते थे ना उसकी गाड़ी वगैरह फोड़ना वो सब नहीं कर सकते हो, क्योंकि अगर तुम्हारा जो टीममेट है वो गाड़ी चला रहा है तो अगर तुम गाड़ी पे भी डैमेज करते हो तो गाड़ी डैमेज होगी ही नहीं। तो यार गाइस यार यही थी आज की हमारी वीडियो। अगर तुम्हें पसंद आए तो लाइक कर सकते हो। एंड भाई देखो कोई भी जो रिकॉल वगैरह ना तीन तीन बार होते थे वो नहीं होने वाला है। एक बार तुम अगर यहाँ पे उतर जाते हो तो तुम्हें रिकॉल मिलेगा या फिर तुम रिकॉल टावर से एक बार कर सकते हो, that's it. दो बार तुम रिकॉल मैक्सिमम हो सकते हो। तो काफ़ी ज़्यादा सैड लग रहा है और अभी मुझे पुराने मोड की याद आ रही है, ऑल्दो मैंने उसको खूब गालियाँ दी है जब मैं उसे खेल रहा था, बट यार इससे तो बहुत ज़्यादा अच्छा था। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि तुम्हें ये मोड कैसा लगा और या तो पुराना वाला बेटर लग रहा था फिर ये अच्छा लगा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.